आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। द हिंदू का बहुत ही खूबसूरत आर्टिकल है ये, national green tribunal. हम इसको रिव्यू करने वाले हैं। 2010 में इसको बनाया गया था, 10 साल इसके पूरे हो गए हैं। कमाल की जर्नी रही है दोस्तों। अगर एनवायरनमेंट जो है उसको कोई बर्बाद कर रहा है, इको सेंसिटिव जोन जो है वहां पे कंस्ट्रक्शन कर रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं? तो इसीलिए NGT को बनाया गया कि देखो, फैसले दो, रोको इसे। शानदार इतिहास रहा है, प्रॉब्लम्स भी हैं। इस आर्टिकल में बहुत अच्छे से एक एक चीज को एड्रेस किया गया है। तो हम इंपॉर्टेंट जजमेंट्स देखेंगे, बेनिफिट्स देखेंगे और भी बहुत सारी चीजें जानेंगे national green tribunal की जो रेजिलिएंट जर्नी रही है। चलो आगे बढ़ते हैं। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी, और इंस्टा पे भी आप मुझसे सवाल पूछ सकते हैं। रात 8 से 10 बजे तक मैं क्वेरीज आंसर करता हूँ। साथ ही साथ यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, StudyIQ का ऐप डाउनलोड करके आप इनको अवेल कर सकते हैं। देखिए ये आर्टिकल है, एनालिसिस करता हूँ जब भी मैं, आपको बताइए 20 मिनट तक लेक्चर चला जाता है, तो ये थोड़ा सा लंबा लेक्चर हो सकता है। तो national green tribunal की बात करें तो आपको पता ही है कि it is one of the few dedicated environmental courts in the world. Environment पे, पर्यावरण पे अगर कुछ भी हो रहा है, NGT उस पर ताला लगा देगी। ऐसे कितने केसेस हुए हैं, शानदार केसेस किए हैं कि कई बार इको सेंसिटिव जोन पे बिल्डिंग्स बनाने की, या कई बार ऐसा होता है कि पर्यावरण को जब नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई तो NGT सामने आई और उसने ताला, रातों रात ताला लगा दिया। ऐसा है। तो इसीलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। tribunal है तो आप समझ ही सकते होंगे, forest, wild life environment, climate change और coastal protection. Eastern western Ghats में आपको पता ही है कितनी सारी रिपोर्ट्स आई हैं। ईस्टर्न वेस्टर्न घाट्स को प्रोटेक्ट करना है, सारी चीजों को national green tribunal जो है वो देखता है। जब से NGT बना है तब से फॉरेस्ट लैंड हो गया, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज को रातों रात बंद कर दिया अगर पता चला कि ये पर्यावरण को नुकसान पहुंचा रहा है। जंगल की कटाई फुल ऑन चालू है। और सबसे बड़ी बात है, जो ट्राइबल कम्युनिटीज है ना, ये ट्राइब्स कहां जाएंगे? नर्मदा बताओ बचाओ आंदोलन आप देखिए, नॉर्थ ईस्ट में देखिए, ट्राइबल जाएंगे कहां? होता क्या है कि जब सरकारें कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज करती हैं, जैसे मान लीजिए डैम बना रही है, तो जंगल से ये जो ट्राइबल कम्युनिटीज हैं इनके लिए तो जंगल भगवान है, क्योंकि ये सब कुछ जंगल से ही लेते हैं। अब इनके जंगल को ही साफ किया जाता है, अब इनके राइट्स हैं। सरकार ये बोलती है ना कि भैया जो ट्राइब है, ट्राइबल जो फॉरेस्ट राइट्स है ये इन्हीं के हैं, तो इनके राइट्स को भी प्रोटेक्ट करते हैं, ऐसा है। और यहां पे enforcement of the polluter pays, अगर तुम नुकसान पहुंचा रहे हो तो कॉम्पनसेट भी आपको करना पड़ेगा। NGT के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं, इसके इतिहास के बारे में बता देता हूं।
आपको पता है tribunal एक्ट के द्वारा बनाए जाते हैं। NGT एक्ट 2010 में पास हुआ, तो स्टैट्यूटरी बॉडी हो गई। एक है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, एक है स्टैट्यूटरी बॉडी। स्टैट्यूटरी बॉडी में भी दो आ जाता है। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी की बात करें जो हमारे संविधान में है, जैसे इलेक्शन कमीशन हो गया, यूपीएससी हो गया। स्टैट्यूटरी मतलब एक्ट पास करके जिसको बनाया जाता है। अब इसी में एक एग्जीक्यूटिव रेजोल्यूशन, जब एग्जीक्यूटिव जो है रेजोल्यूशन पास करके बॉडी बना लेते हैं, जैसे नीति आयोग, ठीक है। आई होप ये सब आपको क्लियर होगा। तो स्पेशलाइज्ड बॉडी है, NGT एक्ट 2010 के तहत ये बनाई गई थी। क्यों बनाई गई थी? एनवायरमेंट से रिलेटेड केसेस इतने ज्यादा आ रहे थे, उसके लिए एक अलग tribunal की ही जरूरत पड़ गई। ऐसा हो रहा था ताकि हम एनवायरमेंट को प्रोटेक्ट कर सके, फॉरेस्ट को कंजर्व कर सके। तो भारत जो है तीसरा देश बना था। आपको बता दूं, इससे पहले ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में ग्रीन ट्रिब्यूनल्स थे। NGT बनाने वाला, ग्रीन tribunal बनाने वाला भारत उस समय तीसरा देश बना था जिसने NGT को बनाया। छह महीने के अंदर अंदर कोई केस आया है, छह महीने के अंदर अंदर आपको केस को डिस्पोज करना है, खत्म करना है। ज्यादा इसको आप लंबा खींच ही नहीं सकते, ज्यादा लंबा खींच देंगे तो काम खत्म, खेल खत्म, पूरा वो साफ कर देंगे। और एक बार अगर एनवायरमेंट को साफ करना शुरू किया तो उसकी भरपाई बहुत मुश्किल हो जाती है। NGT का स्ट्रक्चर कैसा होता है? चेयरपर्सन होगा इसमें, जुडिशियल मेंबर्स, एक्सपर्ट मेंबर्स होते हैं। पांच साल का इनका ऑफिस होता है। ज्यादातर जो ऑफिस होते हैं वो पांच साल या फिर छह साल के लिए होते हैं, ये भी आपको पता है। चेयरपर्सन कौन अपॉइंट करता है? Central government in consultation with the chief justice of India. Central government chief justice of India से कंसल्ट करती है, पूछती है, और वहां से इनका चेयरपर्सन जो है वो अपॉइंट किया जाता है। सिलेक्शन कमेटी भी सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो बनाती है। चेयरपर्सन होंगे, सबसे ऊपर चेयरपर्सन होते हैं, उसके बाद आपके जुडिशियल मेंबर्स और एक्सपर्ट मेंबर्स आते हैं। तो चेयरपर्सन को तो सेंट्रल गवर्नमेंट और जुडिशियल और एक्सपर्ट मेंबर्स को ज्यादातर जो जो हायरार्की होती है ना, नीचे वाले जो लोग होते हैं, नीचे वाले जो मेंबर्स होते हैं, उनके लिए एक कमेटी बनाई जाती है, उसको कहते हैं सिलेक्शन कमेटी। तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट ही बनाती है और यहां से जुडिशियल मेंबर और एक्सपर्ट मेंबर्स चुन के आते हैं। कम से कम 10 और मैक्सिमम 20 जुडिशियल और एक्सपर्ट मेंबर्स होंगे tribunal में। पावर क्या है? जबरदस्त। पावर की बात करें तो अगर कोई भी सिविल केस में substantial question relating to environment, ये सब्सटैंशियल क्वेश्चन आपने सुना होगा ना, सब्सटैंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ। अगर आप कोर्ट जा रहे हो तो सब्सटैंशियल क्वेश्चन पूछना है, ऐसे फर्जी में कोर्ट चले गए ना तो कोर्ट आपके ऊपर जुर्माना ठोक देगा, तो ऐसे आप नहीं जा सकते। तो अगर कोई एनवायरमेंट का सवाल आता है कि एनवायरमेंट को डैमेज कर रहा है या कोई भी ऐसा इलीगल कंस्ट्रक्शन चल रहा है, उससे पर्यावरण को डैमेज हो रहा है, तो NGT जो है वो इसका संज्ञान लेती है।
ठीक है, कोर्ट की तरह जितनी कोर्ट्स को पावर होती है ना, एनवायरमेंट के मामले में NGT को ही उतनी पावर होती है। फिर दो चीजें आपको ध्यान में रखनी है, जब भी NGT कोई भी ऑर्डर पास करती है तो हमेशा वो प्रिंसिपल ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट और पॉल्यूटर पेज इस पे काम करती है। कॉम्पनसेट आपको करना पड़ेगा। NGT क्या कर सकती है अपने ऑर्डर में, जब NGT ऑर्डर देती है तो क्या होता है, मान लो प्रॉपर्टी को डैमेज किया तो उसको रिस्टिट्यूट करो, रिस्टिट्यूशन ऑफ प्रॉपर्टी डैमेज। फिर एनवायरमेंट, अगर आप कोई एरिया को, एनवायरमेंट को अगर आपने डैमेज किया तो उसको भी रिस्टिट्यूट करो, और उसके बाद जो भी विक्टिम है उसको भी आपको कॉम्पनसेट करना पड़ेगा। एनवायरमेंटल डैमेज अगर किया है उसको भी आपको कॉम्पनसेट करना पड़ेगा। ऐसा है। पेनाल्टी भी है, तीन साल तक आपको सजा मिल सकती है और दस करोड़ रुपए तक फाइन हो सकता है। कभी-कभी तो दोनों ही हो जाता है, फाइन भी हो जाता है, इंप्रिजनमेंट भी हो जाता है। तो हमारे पर्यावरण को बचाने के लिए NGT बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम देख लेते हैं कि NGT बनी कैसे, ये कंसेप्ट आया कहां से। हमारे यहाँ already wild life protection act है 1972, प्रोटेक्शन एक्ट तो है ही है ना। देखिए ये जो एक्ट है ना, ये बहुत, ये ब्रिटिश काल से चले आ रहे हैं, तो प्रोटेक्शन एक्ट तो एक्ट तो है ही है, फिर क्यों इसको बनाया गया? देखो इसमें MC Mehta versus Union of India 1986 का केस जो है ये इंपॉर्टेंट है। उस समय जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे जस्टिस पी एन भगवती, उन्होंने सजेस्ट किया था कि एक एनवायरमेंटल कोर्ट तो होना चाहिए। क्यों? क्योंकि बहुत सारे ऐसे केसेस आ रहे थे जिससे एनवायरमेंटल पोल्यूशन, इकोलॉजिकल डिस्ट्रक्शन हो रहा था। नेचुरल रिसोर्सेज का ये एरा जो था ना नाइनटीन एटीज़ में, होता क्या था यार, देखो उस समय लूपहोल्स बहुत थे, तो करते जाओ बर्बाद, किसको फर्क पड़ रहा है। कानून उस समय इतनी ज्यादा ताकत, मतलब इतनी ज्यादा पहुंच नहीं थी, लूपहोल्स की वजह से कानून का दुरुपयोग किया जाता था। तो इससे प्रॉब्लम क्या हो रही थी, जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, जो इकोलॉजिकल डिस्ट्रक्शन है, वो बहुत ज्यादा हो रहा था। इसीलिए पहली बार 1986 में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो थे उस समय पी एन भगवती, उन्होंने बोला कि एक ऐसा कोर्ट होना चाहिए जो एनवायरमेंट को देखे। फिर आपका 1999 का केस है और उसमें यह साफ हो गया कि NGT को बनाया ही जाएगा। और 18 अक्टूबर 2010, मैंने बताया ना अभी 18 अक्टूबर को ही 20 साल पूरे 10 साल पूरे हुए हैं, तो इसीलिए आर्टिकल आया। तो 18 अक्टूबर 2010 को NGT को बनाया जाता है। वैसे तो नई दिल्ली, न्यू दिल्ली में है। टोटल NGT की सिटिंग्स अगर बात करें तो चार जगह है, प्रिंसिपल न्यू दिल्ली में है, New Delhi is the centre, लेकिन बाकी भोपाल, पुणे, कलकत्ता और चेन्नई में भी सिटिंग ऑफ द tribunal है। तो न्यू दिल्ली को मिला के टोटल चार, मतलब पांच जगह सिटिंग ऑफ द tribunal है। भोपाल, पुणे, कलकत्ता, नई दिल्ली और चेन्नई, पांचों जगह सुनवाई हो सकती है।
ठीक है, इंपॉर्टेंट जजमेंट्स की बात कर लेते हैं। देखो इंपॉर्टेंट जजमेंट्स की बात करें तो देखो NGT को तो काफी ज्यादा ताकत मिली ही है। यहां पे Almira H Patel versus Union of India case हुआ था, जब स्टेट्स को यह डायरेक्ट किया था सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स जो है ना, ये सारे राज्य जो है इसको बना ले। Open burning of waste on lands नहीं होगी, जिसकी वजह से पोल्यूशन फैलता है। स्टबल बर्निंग आप देख रहे हैं ना, स्टबल बर्निंग का आप एग्जांपल देखिए, जो किसान आ, खेती करते हैं उसके बाद जो रेसिड्यू बच जाता है उसको जला देते हैं, जिसकी वजह से कितना ज्यादा पोल्यूशन फैलता है। ऊपर से सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट तो है ही नहीं हमारे यहाँ, कूड़े को जला दिया जाता है, तो उसको मैनेज करने के लिए कुछ प्रॉपर होना चाहिए ना। तो ये Almira H Patel versus Union of India का जो केस हुआ था, NGT ने इसको डायरेक्ट किया था। 2012 में NGT ने South Korean steel maker company थी पॉस्को, उन्होंने बोला था 12 million ton steel plant in Orissa ये लगाएंगे, कैंसिल कर दिया NGT ने, क्योंकि ये जो स्टील प्लांट लगना था उड़ीसा के जंगलों को काट के लगना था, जिससे एनवायरमेंट को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंच-, पहुंचता, इतनी ज्यादा प्रॉफिटेबल डील। लेकिन NGT को पता था कि प्रॉफिट तो वही है जहां नेचर है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ध्यान दीजिएगा इनका प्रिंसिपल क्या है, sustainable, sustainable development as a precautionary measure. Sustainable development ही नहीं होगा तो हम बचेंगे कहां से, लगाते जाओ जितना प्लांट लगाने हो। तो NGT ने इसको भी सस्पेंड कर दिया। और ऐसे ढेर सारे प्रोजेक्ट, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स को कैंसिल किया जब इनको लगा कि ये एनवायरमेंट को नुकसान पहुंचा रहे। जैसे अरानमुल्ला एयरपोर्ट केरल का जो प्रोजेक्ट था, lower Demwe hydro power project था, न्याम जांगू जो अरुणाचल प्रदेश में था, माइनिंग प्रोजेक्ट्स गोवा में थे, कोल माइनिंग प्रोजेक्ट्स। जब भी NGT को लगा कि ये एनवायरमेंट को नुकसान पहुंचा रहे हैं, इन सारे प्रोजेक्ट्स को कैंसिल कर दिया। सरकार के हित में था, लेकिन उसके बावजूद NGT ने कैंसिल कर दिया। तो अगर यहां पे बेनिफिट्स की बात करें कि NGT चाहिए क्यों, एनवायरमेंटल मैटर्स का, एनवायरमेंटल मैटर्स को यहां पे सुलटाया जाता है ना। NGT कॉम्पनसेशन देती है ट्राइबल्स को, अगर कोई नुकसान पहुंचा है, विक्टिम जो है उसको कॉम्पनसेट करो, एनवायरमेंट है उसको कॉम्पनसेट करो। फिर उसके बाद जो भी आपका लीगल राइट है एनवायरमेंट से रिलेटेड लीगल राइट NGT इंश्योर करती है, आपका कानूनी अधिकार है, हमारा, हमारा ये कर्तव्य है कि हम एनवायरमेंट को बचाएं, तो ये कौन इंश्योर करेगा, NGT इंश्योर करती है। सबसे बड़ा बेनिफिट तो यही है। दूसरा बेनिफिट क्या है, वैसे ही हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में करोड़ों केसेस पेंडिंग पड़े हुए हैं। अगर सारे केसेस को आप मिला दें तो ढेर सारे cases high court, supreme court, lower court में पेंडिंग पड़े हुए हैं। ऊपर से अगर एनवायरमेंट का केसेस चला जाता था तो और ज्यादा बर्डन हो जाता था, तो आप एनवायरमेंट को अलग कर दो। tribunal ये बहुत बढ़िया इसका बेनिफिट होता है कि ये बर्डन कम कर देता है, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट का बर्डन ये कम कर देता है।
तीसरा बेनिफिट यह है, जिसका काम उसी को साझे। NGT में जो एनवायरमेंटल एक्सपर्ट्स होते हैं उनको जगह मिलती है, इससे बढ़िया कुछ हो ही नहीं सकता। एनवायरमेंटल एक्सपर्ट्स को ही आप बैठा दो और उनको पता होगा ना कि एनवायरमेंट अगर आप डिग्रेड करेंगे, खत्म करेंगे तो उसके कितने भयानक परिणाम होंगे। तो इसीलिए स्पेशलाइज्ड बॉडी जो है, जो भी एनवायरमेंटल डिस्प्यूट होता है, ये स्पेशलाइज्ड बॉडी उसको देखती है। लीगल साइंटिफिक मेथड्स को एम्प्लॉय किया जाता है यहां पे। और उसके बाद सबसे बड़ी चीज यह है कि time bound disposal of cases होता है। हमारे यहां केसेस की प्रॉब्लम, ये आपने केस कर दिया, चलता अनंत काल तक चलता रहेगा। प्रॉपर्टी के केसेस 10-10 15-15 साल तक चलते रहते हैं। रेप केसेस में भी यही होता है। कई बार बोला जाता है कि फास्ट ट्रैक कोर्ट, कोर्ट को, ये फास्ट ट्रैक कोर्ट्स जो हैं इनमें केसेस को ट्रांसफर करो, फटाक से निवारण करो इसका। NGT में यह है, 6 महीने के अंदर अंदर आपको केस को खत्म करना है। आप अगर एनवायरमेंट का केसेस मान लो कि आ, कोई कंपनी है, अब उसने ये सरकार से कॉन्ट्रैक्ट लिया कि हम बहुत बड़ा प्लांट बना देंगे, अब ये प्लांट जो है ये जंगल में है। अब आप खुद सोचो कि अगर ये 6-10 साल तक केस चलेगा तो तब तक तो एनवायरमेंट, ये पूरा प्लांट जो है वो बन के तैयार हो जाएगा और एनवायरमेंट की ऐसी की तैसी कर देंगे लोग। आप खुद सोचो। इसीलिए इसको जल्द से जल्द यहां पे जो केसेस हैं इसका निवारण किया जाता है। 6 महीने के अंदर अंदर जब आपने फाइल किया, फैसला आ जाता है, डिस्पोज हो जाता है। ये तो बात हुई बेनिफिट्स की, पावर की। अब हम बात करते हैं प्रॉब्लम्स क्या हैं, चैलेंजेस भी हैं। इसका ज्यूरिसडिक्शन लिमिटेड है। आपको पता ही है कि हमारे यहां दो इंपॉर्टेंट एक्ट्स हैं, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 और उसके बाद scheduled tribes and other traditional forest dweller act 2006। इससे रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम आएगी वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड, शेड्यूल्ड ट्राइब्स अलग रखा जाएगा। ये बड़ी दिक्कत है। यहां पे NGT इसको छू नहीं सकती। ज्यूरिसडिक्शन जो होता है ना आपका, कितना ज्यादा, मतलब कौन कौन से केसेस आप ले सकते हैं। तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट हो गया, शेड्यूल्ड ट्राइब्स एक्ट के तहत अगर कोई केस आता है वो NGT नहीं ले सकती। ये रिस्ट्रिक्शन है और जहां पे हाथ बांध दिए जाते हैं फिर दिक्कत हो जाती है। अब दोस्तों ज्यादातर केसेस तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत ही आते हैं। 1972 में एक्ट, फॉरेस्ट पे किसका राइट होगा और फॉरेस्ट कितना ज्यादा फैलाव हो सकता है, ये सब वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत आते हैं। ये दिक्कत है। फिर उसके बाद कई बार जो NGT के डिसीजंस है उसको भी क्रिटिसाइज किया जाता है और चैलेंज किया जाता है। आप सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं, तो इनके डिसीजंस को भी कई बार चैलेंज किया जाता है कि इकोनॉमिक ग्रोथ को हैम्पर कर रहा है। जैसे बहुत सारे डेवलपमेंट, डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स थे उनको रोक दिया, कई बार जो कोल माइनिंग हो रही थी उनको रोक दिया। तो अब यहां पे इकोनॉमिक ग्रोथ को यह हैम्पर कर रहे हैं, ये भी इनको बोला जाता है। फिर उसके बाद वैकेंसीज भी कम है, अभी पता है NGT के पास खाली तीन जुडिशियल और तीन एक्सपर्ट मेंबर्स हैं। स्ट्रेंथ मैंने कितनी बताई थी? कम से कम दस होनी चाहिए। तो NGT में हम ये देखते हैं कि वैकेंसी की भी, जहां वैकेंसी कम होती है वहां पे दिक्कत, मतलब फिर देरी हो जाती है फैसले में। जो फैसला जल्दी आना चाहिए वो देर होगा, स्पेशली अगर जुडिशरी में वैकेंसी कम होती है। ये एक बहुत बड़ा यहां पे दिक्कत है। जस्टिस रंजन गोगोई बार बार बोल रहे थे ना, पत्र लिख रहे थे सरकार को कि आप वैकेंसी बढ़ाओ, जजेस बढ़ाओ, ऐसा है। फिर उसके बाद यह भी दिक्कत है कि NGT का कंसेप्ट इसीलिए आया था ताकि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट पे बर्डन जो है वो कम किया जा सके। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने एल चंद्र कुमार केस में यह बोल दिया कि tribunal जो है they can not be substitute of high court. Tribunals high court का सब्स्टिट्यूट हो ही नहीं सकते। दैट मींस NGT ने कोई फैसला सुनाया, आप चले जाओ हायर कोर्ट, बेंचेस आपको नहीं मिलेंगी, रीजनल लिमिटेड रीजनल बेंचेस हैं, ये भी एक दिक्कत है। बड़े शहरों में तो लोकेटेड है नहीं है, मैंने बताया ना कि मेन तो पांच जगह सेटिंग्स होती हैं इनकी, ये भी दिक्कत है। तो ये कुछ प्रॉब्लम्स है। लेकिन अगर आप कंक्लूजन में देखें तो दोस्तों NGT it's not an obstacle, ये डेवलपमेंट है। क्योंकि अगर हमको एनवायरमेंट को बचाना है तो ऐसे ट्रिब्यूनल्स की बहुत ज्यादा जरूरत है, क्योंकि ये एक ऐसा मुद्दा है जो किसी के मैनिफेस्टो में भी नहीं होता और लोग इस पर ध्यान भी नहीं देते। लेकिन अगर हम इस पर ध्यान नहीं देंगे तो हम बचे नहीं पाएंगे। मैं कई बार बोलता रहता हूं। ये लेक्चर था NGT पे, आर्टिकल के हिसाब से ही मैंने समझाया है। अगर इधर उधर जाऊंगा तो फिर आप मुझ पर फिर चिल्लाते कि सर आप इधर चले गए उधर चले गए, लेक्चर पे ही रहो। तो इसीलिए सिर्फ आर्टिकल के हिसाब से मैं चला हूं। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.